एक आदमी के नेबर में न्यू कबल रहने के लिए आता है वो आदमी रियलाइस करता है कि इन में कुछ ना कुछ तो प्रॉलम है प्रॉलम तब आई जब वो नेबर की वाइब से अपसेस्ट हो गया इससे सारी कॉम्प्लिकेशन हो जाती है अगर आपको एकस्प्लेशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एकस्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन कैरेक्टर माइक को देखते है माइक घर में एज़ फ्रीलाइंसर का काम करता है उसकी वाइफ एज़ टीचर जॉब करती है उसने एक दिन खिड़की से देखा कि उसके पास के हाउस में कुछ नए नेबर्स आय हुए है ये एक कपल था जिसमें वाइफ का नामे जेना और हस्बन का नामे स्कॉट वो इने वेलकम करने के लिए गया स्कॉट उससे बात करता है स्कॉट के पास एक रेसिंग कार थी जो माइक को बहुत अच्छी लगी स्कॉट कहता है मैं तुम्हें भी दिलवा सकते हो तो अपने नेबर्स के बारे में उसे बताता है कहता है कि मैंने उन्हें बार्बेक्यू के लिए इन्वाइट किया है वाइफ कहती है तुम्हें मुझे पूछना चाहिए था मैंने उस बार्बेक्यू में सिर्फ फ्रेंड्स को बुलाए था यहां हम क्लेरली देख सकते हैं कि आजकल इन दोनों हस्बन और वाइफ में उतनी जादा कनेक्शन नहीं है वाइफ का नाम होता है लीसा लीसा एक टीचर है जो अपने जॉब से आजकल बहुत ही फ्रस्टेटेड रहती है इसके बाद हम डारेक्टली संडे पर बार्बीकु देखते हैं यहाँ पर भी स्कॉट माइक के फ्रेंड को कार सेल करने की कोशिश कर रहा था माइक बार्बीकु कर रहा था तो जेना उसके पास आई यह दोनों बाते करने लग गए माइकों से पूछता है कि तुम्हारी शादी को कितना टाइम हुआ जेना कहती कि चार मन पर हम बहुत सालों से एक साथ थे जेना ने नोटिस किया था कि माइक का गार्डन बहुत ही ब्यूटिफुल है उसके न्यू हाउस में भी बहुत सारी जगा है तो वो भी उसे डेवलप करना चाहती थी माइक से पूछती है क्या आप मुझे हेल्प कर सकते हो माइक कहता कि अफकोस कर सकतो यह इस बार्बेक्यू में स्कॉट जेना को सही से ट्रीट नहीं करता अपना सारा खाना उसी को लाने के लिए कहता है उस पर जोर जोर से चिलाता है यह माइक को अच्छा नहीं लगा रात में लिसा और माइक इस स्कॉट के बार में बात कर रहे थे लिसा कहती है स्कॉट बहुत ही फणी है माइक ने कहा कि वो फणी नहीं है सिर्फ अजीव से किसे सुनाता है वो ग्लेरली स्कॉर्ट को पसंद नहीं करता था रात में माइक खिटकी के पास काम कर रहा था तो वो अपनी खिटकी से जेना और स्कॉर्ट करूंग देख सकता है वो देखता है कि वो दुनों इंटीमेट हो रहे थे वो फिर लिसा के पास अपने बेड में आ गया उसके साथ वो इंटीमेट होना चाहता था पर लिसा कहती कि कल में बहुत बीजी हो उसे मना कर देती है अगली दिन अपने गार्डन को जेना देख रही थी तो माइक बाहर आ गया उसे अब टेंशन आ रहा था कि इसकी गार्डनीग वो किस तरीके से करेगी माइक उसे कहता है तुम स्टार्ट करो जल्दी जल्दी सब कुछ हो जाएगा उसने आकर उसे बहुत सारी टीप्स वेगरा दी जेना ने माइक के घर में उसके बेटे की फोटोस देखे थे तो बुछती की वो का है माइक केता है कि वो तुम्हारी एज़ का है और अब वो मूँ आउट हो चुका है जेना आशकल सोच रही थी कि क्या उसे बच्चे होने देने चाहिए या नहीं एक्चुल में स्कॉट को बच्चे चाहिए पर येना सोचती है कि उसे अपना करियर करना चाहिए अगर वो आप करियर करेगी तो फाइनली उसे बच्चों को समालना पड़ेगा तो सब चीजों का पॉइंट क्या है तो एक क्वेशन वो कर रही थी माइक कहता है तुम मेरी तरह घर से जॉब कर सकती हो दोनों चीजों को एक साथ मैनेज कर सकती हो इनकी इस कनवर्सेशन के बाद रात में जब माइक और लिसा डिनर कर रहे थे तो लिसा अपने डे के बारे में माइक को बता रही थी अपने जॉब पर उसे ज़्यादा काम है तो इसके बारे में वो फ्रस्टेटेट थी पर माइक का इस पर थोड़ा भी ध्यान नहीं था वो सिर्फ लिसा के बारे में सोच रहा था लिसा उसे पुछती है कि तुम क्या सोच रहे हो पर माइक इस बात को टाल देता है आज रात माइक ने काम करते हो खिड़की से देखा कि जेना और स्कॉट की बीच में जोर से लड़ाई चल रही थी एक जोर से आवाज आई जिसके बाद जेना चूप हो गई उसे लगा कि स्कॉट ने उसे मारा है वो इस बात से डिस्टरब हो जाता है अगले दिन माइक के बाद उसका फ्रेंड ब्रायन आयो हुआ था माइक उसे जेना और स्कॉट के बारे में बताता है ब्रायन गयता है कि मुझे भी लगता है ये स्कॉट एक बहुत ही घटी आदमी है उसने मुझे भी काल सेल करने की कूशिश की थी यही जब बात कर रहे थे तो जेना अपने गार्डन पर काम करने के लिए आती है ब्रायन उसे देखकर माइक से गहता है कि हो बहुत ही ब्यूटिफूल है तुम्हें उसके साथ ट्राइ करना चाहिए माइक इंबारस्ट हो गया वो ब्रिटेंड करता है कि वो जेना को उस तरीके से नहीं देखता है पर एक्चुल में आज कल उसके बार में बहुत सोचता है आज रात माइक ने फिर से लिसा से बात की उसे गहा क्या तुमें हमारा हनीमून याद है इसके बाद यह दूनों इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होते होते माइक को अपने वाइफ में जेना दिखी अगली दिन माइक फिर से अपने गार्डन को देख रहा था तबी जेना के पास स्कॉर्ट है और इन दोनों में जगड़ा हो जाता है फिर इसे माइक को लगा कि स्कॉर्ट ने जेना को मारा है वो आज रात काम पर कॉंसेनरेट नहीं कर बाता अब कुछ दिनों के लिए माइक का बेटा उसे विसिट करने के लिए आया माइक के बेटी को भी स्कॉर्ट के बास जो कार है उस वज़े सो बहुत कूल लगता है अग पहर जाकर वो अपने फ्रेंड ब्रायन से मिला ब्रायन फिर से जेनाओ को लेकर उसे इंकरेज करता है माइक ने उसे कहा कि स्कॉट जेनाओ को बहुत मारता है प्रायन उसे कहता है कि उनका घर का मामला है तुम इन दोनों में घुशो मत माइक जब घर पर आया तो स्कॉट ल जेना के साथ अच्छी फ्रेंड्शिप हो चुकी है वो बहुत बार उनके साथ हैंग आउट करता है यह माइक को अच्छा नहीं लगता इसके वारे में उसने लीशा से बात की कहा कि स्कॉर्ट अच्छा आदमी नहीं आलस को उसके साथ नहीं रहना चाहिए लीशा कहती है कि वो बड़ा हो चुका है तुम इस तरीके से उसे कंट्रोल नहीं कर सकते माइक को जेना से बात करनी थी तो हमेशा उस पर नजजर रखता था एक दिन जब वो ट्रैश निकालने के लिए कि तो माइक भी उसके पास आता है कहता है मैंने तुम दोनों को फाइट करता देखा जेना कहती कि इतनी जादा कुछ भी सिरियस बात नहीं है स्कॉट सिर्फ कभी-कभी जादा पी लेता है तो इस वज़ेश उसका कंट्रोल चला जाता है जेना ने कहा कि जादा वरी मत करो सब कुछ ठीक है स्कॉट फिर से जेना पर घर के अंदर से चिला है कि जल्दी घर मे और जाओ, एक दिन माईक और जेना अपने गार्डण के लिए प्लांट्स लेने के लिए बात करते करते माईक अपने यउंग एज के स्टूरी उसे सुनाता है कि क्या-क्या वो स्मोक करता था जेना कहती कि मैं भी स्मोक करती हूँ पर सिर्फ कभी कभी ये दोनों फिर जेना की घर पर पॉट स्मोक करने लग गए अब स्मोक करने के बाद जेना सब कुछ सच सच बताती है कहती है स्कॉट का हमेशा एंगर का प्रॉलम था पहले ही कम था पर आज कल बहुत जादा बढ़ चुका है वो हमेशा से एग्रेसिव रहा है वो आज कल डिसाइड नहीं कर पा रही स्कॉट को बच्चे चाहिए और जेना आज तक कन्फ्यूस्ट है उसे लगता है कि स्कॉट के साथ शादी करना एक गलती थी माइक कहता है कि अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो तुम्हें बच्चे नहीं होने देने चाहिए जेना को अच्छा लगा कि माइक को से समझ सकता है और उसने माइक को गले लगा लिया ये दोनों फिर किस कर लेते हैं आज राज जब माईक और लिसा बात कर रहे थे तो लिसा कहती है कि मैं सोच रही हूँ कि मैं भी योगा लेसन पर जाओ जेना मुझे उसके साथ लेकर जा सकती है माईक को यह आइड़ा अच्छा नहीं लगता कि एक साथ जेना और लिसा यह दोनों योगा क्लास पर जाए इसमें जेना जोर से जिला दिया और कुछ चीजों का तूटने का आवाज बयाय था माईक जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया जेना ग्राउंड पर थी वो अंदर गुसाता है तो स्कॉट उस पर भी गुसा हो जाता है कहता है तुम यहाँ क्या कर रहे हो माईक ने कहा कि मैंने कुछ तूटने की आवाज सुनी थी स्कॉट कहता है कि यहाँ सब कुछ ठीक है तो अपने घर जाओ माईक स्कॉट के सुनता नहीं और जेना से पूछता है क्या तुम ठीक हो स्कॉट को इस पर और भी जादा कुछ सा आ गया जेना ने माईक से कहा कि सब कुछ ठीक है सिर्फ एक flower pot नीचे गिर गया था माईक जानी रहा था तो Scott कहता है तुमें इतना interest क्यों है क्या तुम मेरी wife में interested हो जब भी वो swimming pool के पास आती है क्या हमेशा तुम उसे देखते रहते हो माईक ने कहा कि तुम बहुत घटी आदमी हो और फिर वो वहाँ से चला गया वो बहुत जादा disturb हो गया था लिसा घराने पर उसे पुष्टी है कि क्या हुआ है माईक उसे सब कुछ बताता है लिसा ने का क्या तुमने पुलिस को काल किया माईक कहता है कि नहीं लिसा कहती कि तुम्हें इस तरीके से उनके पास नहीं जाना चाहिए था तुम्हें भी कुछ हो सकता था जो भी चल रहा है उनके बीच है तुम इस तरीके से बीच में नहीं पढ़ सकते माईक फिर भी इस बात को मानने के लिए रेडी नहीं था तो लिसा कहती है कुछ ना कुछ तो गड़ पर चल रही है आज कल तुम ज़रा अलग हो गए हो लिसा ने उसे घर से बाहर निकल जाने के लिए कहा अगली दिन माइक ने अपना सब सामान लिया जब वो यहां से जा रहा था तो लास्ट टाइम जेना से बात करना चाहता है तो उसके घर पर गया उसे पूछा कि क्या तुम ठीक हो जेना कहती कि सब कुछ ठीक है पर अब वो स्कॉट के साथ नहीं रहने वाली उसका एक एक एक्स बॉइफ्रेंड है जिससे उसने बात की उसके खाली घर में रहने वाली है माईक ने जेना से कहा कि मैं भी घर छोड़ कर जा रहा हूँ जेना को लगता है कि शायद उसकी वज़े से हुआ पर माईक कहता है वैसे भी हम दोन में बहुत सारी प्रॉल्लम्स थे माईक जेना से कहता है कि मैं एक अच्छी से आपार्मेंट को रेंट वेगरा करूंगा अगर तुम चाहो तो मेरे साथ आकर रह सकती हो जेना को एप्लान अच्छा नहीं लगता उसने जब माईक को किस किया था तब वो सिर्फ हाई थी उसे माईक के लिए कोई भी फिलिंग्स नहीं है माईक भी फिर यहां से चला गया माईक अपने बेटे को कौन लगाता है और कहता है कि मुझ में और तुम्हारी मदर में सिर्फ थोड़े से प्रॉल्म चल रहे है मैं थोड़े दिनों के लिए घर से बाहर रहूँगा पर उसके बेटे ने उसे कहा इं मदर ने तो कहा था कि तुम दोनों का अब डिवास होगा एक दिन माईक से मिलने के लिए उसका फ्रेंड ब्रायन आयो हुआ था उसने माईक से बुचा क्या तुम्हारे और जेना की बीच में कुछ हुआ था माईक कहता है कि वो कभी भी वर्क नहीं करता और वेसे भी वो अलग सिटी में जा चुकी है ब्रायन ने कहा कि मैंने अभी अभी तो उसे सिगनल पर देखा वो अभी भी स्कॉट के साथ ही है जब माईक इसके बारे में सुनता है तो उसे बहुत ही अजीब लगा वो अगली दिन अपना कुछ सामान लेने के लिए आया हुआ है इसका बहाना करकर फिर से जेना को देखने के लिए आया माईक ने जेना से बात की उसे पूछा कि तुम गई नहीं जेना कहती कि मैं प्रेगनन्ट हूँ और अब वो इस बच्चे को चाहती थी उसने कहा कि आज कल मैं और स्कॉट कपल की काउंसिलिंग पर भी जा रहे है हमें जो भी प्रॉल्लम से हम इने सौल करेंगे माईक कहता है कि अच्छा है आज माईक को अपनी गलती रियलाइस हुई वो लीसा को फिर से मनाने की कोशिश करता है उसके लिए डिनर बनाना चाहता था पर लीसा उसे कंप्रेटली इनोर कर देती है रात में जेना ज़रा अफसेट थी तो बाहर आकर स्मोकिंग करने लग गए माईक के देखता है और उसे कहता है कि बेबी के लिए अच्छा नहीं है घर में से स्कॉट नहीं भी देखा वो जेना के बास आया उस पर चिलाने लग गया माईक उस पर गुस्सा हो जाता है कहता है उसे इस तरीके से ट्रीट मत करो वो जेना को घसिटे घसिटे घर में अंदर लेकर जा रहा था माइक ने स्कॉट को मारने की कोशिश की पर स्कॉट ही माइक को जोर से पंच मार देता है वो जेना को घर में लेकर गया माइक भी फिर से उठकर स्कॉट को रोकने की कोशिश करता है Scott Mike को मारते मारते घर से बाहर निकल रहा था तबे Mike के हाद में गोल की बैट आगे वो जोर से Scott के सर बे मारता है उसके सर से बहुत जादा खोना आने लग गया जेना उल्टा Mike पर ही गुसा आओके वो कहती है तुमने ये क्या किया उसने माईक को घर से बहार निकल जाने के लिए कहा वो जल्दी से एम्बूलन्स को कॉल लगाती है पर स्कॉट की अपडेट हो चुकी थी यही पर यह मूवी एंड हो जाती है अगर हम देखे तो जेना और माईक यह दोनों फॉल्टी कैरेक्टर्स थे स्कॉट जेना को बहुत मारता था पर फिर भी उसी के साथ रहना चाहती थी वो बहुत ही कनफ्यूस थी कि उसे करना क्या चाहिए माईक भी अपने मैरेश से खुश नहीं था वो जेना में कुछ जादा ही इंटरेस्टेट हो गया यह इंटरेस्ट अपसेशन में बदल चुका था वो हस्बन वाइफ के फाइट में आ गया फाइनली उसके हाथ से मर्डर हो जाता है इसी के साथ आज का विडियो हम खतम करते है अगर आपको एक्स्प्लेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस स्वेडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा है बहुत सारी मुविज लेकर आदा रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूग के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आप का खैल रखे